डियर स्टूडेंट, आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। आज हम पुनः एक नई class atomic molecular and nuclear physics का पार्ट नंबर थर्टीन लेकर आए, जो आपके BSc BEd फोर्थ ईयर का एक ही पेपर है वो, और BSc THIRD YR के न्यूक्लियर फिजिक्स के अंदर चलता है। तो अपन पढ़ रहे थे CYCLOTRON. जैसा कि आपको पता है, अपन ने पार्ट नंबर ट्वेल्व में देखा था CYCLOTRON क्या होता है, किस प्रकार वो आयन को एक्सेलरेटेड कर रहा है, उसका अपरेटर्स बनाया था अपन ने कि अपरेटर्स में ये दो चुंबकीय क्षेत्र थे ना, इनको आप ध्यान से देखिएगा, इनके मध्य यहाँ पर होता है एक, इस जगह इसके सेंटर में चारों तरफ एक आयन कंटिन्यू दो डीज बनी और उन दोनों डीज से कंटिन्यू सर्पेला यानी स्पाइरल मोशन में बार बार घूमता हुआ बाद में जो अपने को प्राप्त होता है वो एक्सेलरेटेड होता है। लेकिन अपन ने क्या किया, उन डी को अलग से देखा था, ये ऐसे इस प्रकार डायग्राम जो बनाया था ना अपन ने, ऐसे इस प्रकार अलग बनाया था, लेकिन वो यहाँ नहीं, वो इस जगह, इसी जगह दोनों चुंबकीय ध्रुवों के क्या होता है, बीच में होता है। अपन इसको समझने के लिए अपन इसको अलग बनाया था। आज अपन इसकी बनावट पूरी कंप्लीट हो गई। आज अपन इसका पढ़ेंगे मेथड एंड वर्किंग, इसका वर्किंग कैसे होता है उस प्रोसेस के बारे में अपन पढ़ेंगे। तो चलो आइए, अपने पास आज हो जाएगा what is the method of working in cyclotron. Cyclotron का मेथड और वर्किंग क्या हो जाएगा। तो अपना टॉपिक है थ्योरी एंड वर्किंग, सिद्धांत और कार्यप्रणाली। थ्योरी एंड वर्किंग दोनों एक साथ चलते हैं, जैसे लीनियर एक्सेलरेटर पढ़ा था उसमें भी दोनों एक साथ चले थे, सिद्धांत और कार्यप्रणाली, थ्योरी एंड वर्किंग। ओके, सिद्धांत और कार्यप्रणाली, थ्योरी एंड वर्किंग का प्रोसेस कैसे होगा उसको अपन देखेंगे। तो इसमें ध्यान रखिएगा, दो या तीन फॉर्मूले अपन अलग अलग निकालेंगे। एक तो निकालेंगे अपन टाइम का, एक अपन निकाले आवृत्ति एफ जिसको अपन बोलेंगे CYCLOTRON फ्रीक्वेंसी, एक अपन निकालेंगे जब भी आपका आयन बार बार उन डी में से गुजरता हुआ निकलेगा तो कितनी एनर्जी लेकर वो बाहर निकलता है। ये तीनों फॉर्मूला निकालेंगे और कैसे न्यूमेरिकल होता है सारी चीज़ें, और किस प्रकार आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलो आइए अपन स्टार्ट करते हैं इसमें कि मान लो जब आयन सोर्स, मान लो जब आयन स्रोत वही जो दोनों डीज के अंदर से निकल रहा है, तो मान लो जब आयन स्रोत एस, आयन स्रोत एस डायग्राम बनाया था अपने से एक धन आयन उत्सर्जित अंदर पढ़ियो, अंदर पढ़ियो ना, उत्सर्जित होता है। मान लो जब आयन स्रोत से एक धन आयन उत्सर्जित होता है तब D1 का विभव उत्सर्जित होता है, तब D1 का विभव, तब D1 का विभव D2 के सापेक्ष ऋणात्मक है। ध्यान रखिएगा D1 का विभव D2 के सापेक्ष ऋणात्मक है। जो डायग्राम था ना उस डायग्राम को अपन देखते हैं एक बार और। D1 का विभव D2 के सापेक्ष, ये ऐसे, ये D आपकी D2 थी और ये D आपकी कौन सी थी, D1 थी, ठीक है। यहाँ पर एक आयन स्रोत है तो इस ये पॉजिटिव होती है नेगेटिव, इसका मतलब आयन अंदर एंट्री मारेगा, फिर वापस बाहर निकलेगा, यहाँ आते ही एकांतर क्रम में इनके वोल्टेज चेंज हो जाएंगे, फिर ये नेगेटिव हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा प्लस, फिर इसके अंदर चला जाएगा, ऐसे कंटिन्यू घूमता रहेगा, ऐसे कंटिन्यू। तो यही चीज़ अपने यहाँ पर लिखी कि मान लो जब आयन स्रोत S से एक धन आयन उत्सर्जित होता है तब वोल्टेज ऑफ D1 क्या होगा, D2 के सापेक्ष ऋणात्मक होगा। फिर वापस अपन आगे देखते हैं इसमें धन आयन D1 की ओर त्वरित होगा, अतः धन आयन, ज्यादातर अपन इसको प्रोटॉन को त्वरित करेंगे इसके अंदर, अतः धन आयन D1 की ओर त्वरित होगा, क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव पकड़ दें, धन आयन D1 की ओर त्वरित होगा। फिर वापस आगे देखिएगा आप, यस, अब अपने पास क्या हो जाएगा, धन आयन D1 की ओर त्वरित होगा, डी के अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य होता है, जो डी है ना उसके अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य होता है, डी के अंदर विद्युत क्षेत्र, डी के अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य होता है। ओके, जो डीज है आपकी उस डीज के अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड शून्य होता है, डी के अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य होता है, और एक प्रबल चुंबकीय क्षेत्र बी और एक प्रबल मैग्नेटिक फील्ड बी और एक प्रबल चुंबकीय क्षेत्र बी आयन के वेग वी के सदैव लंबवत लगा है, वेग वी के सदैव लंबवत, परपेंडिकुलर साइड में ना, सदैव लंबवत लगा हुआ है, ठीक है ना। ये आपका डायग्राम है ना, इसमें जो बी और वी तो एक दूसरे के लंबवत हो गए, तो आपको पता लोरेंज बल, ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा ना, लोरेंज बल एफ बराबर Q V cross B, V और बी दोनों एक दूसरे के लंबवत है, वी उसका वेग है, बी चुंबकीय क्षेत्र है, वी क्रॉस बी और क्यू आवेश, ये होता है लोरेंज बल। तो अपन आगे लिखेंगे कि अतः डी के अंदर क्यू आवेश, अतः डी के अंदर अतः डी के अंदर क्यू आवेश और एम द्रव्यमान, अतः डी के अंदर क्यू आवेश और मास ऑफ एम, एम द्रव्यमान, डी के अंदर क्यू आवेश और एम द्रव्यमान पर लगने वाला, एम द्रव्यमान वाले आयन पर, आयन पर लगने वाला चुंबकीय बल, जिसको अपन लोरेंज बोलेंगे, बोलेंगे आयन पर लगने वाला चुंबकीय बल लोरेंज बल, उसको अपन क्या बोलेंगे, लोरेंज बल। तो क्यू आवेश और एम द्रव्यमान वाले आयन पर लगने वाला चुंबकीय बल एफ बराबर क्यू वी क्रॉस बी ये होता है, और या इसको अपन Q V B sine theta लिख सकते हैं, दोनों एक दूसरे के लंबवत है। तो आपका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एफ बराबर Q V B. Okay, equation number first यहाँ तक समझ में आ गया। आपके पास लोरेंज बल क्या हो जाएगा, एफ बराबर क्यू वी पी। तो क्या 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 एक बार वापस अपन इसको देख लेते हैं कि माना जब आयन स्रोत एस से एक धन आयन उत्सर्जित होता है तब डी वन का विभव क्या होगा, डी टू के सापेक्ष ऋणात्मक है। फिर उसके बाद आते धन आयन क्या होगा, डी वन की ओर त्वरित होगा और डी के अंदर विद्युत क्षेत्र शून्य होता है और एक प्रबल चुंबकीय क्षेत्र बी, एक प्रबल चुंबकीय क्षेत्र बी आयन के वेग वी के सदैव क्या होता है, लंबवत होता है। तो अतः डी के अंदर क्यू आवेश और एम द्रव्यमान वाला एक आयन है, जिसका आवेश क्यू और एम द्रव्यमान वाला आयन पर लगने वाला चुंबकीय बल, या इसी को अपन बोलेंगे लोरेंज। लोरेंज बल क्या होता है, एफ बराबर क्यू वी क्रॉस बी या एफ बराबर क्यू वी बी। यहाँ तक ठीक है। अब मिटा रहा हूँ क्योंकि अपने पास स्पेस कम है, तो अपन इसको ऊपर सेट कर देते हैं, इस वैल्यू को जो अपने पास आई उस वैल्यू को अपन ऊपर सेट कर देते हैं। तो आपके पास क्या चीज़ हो जाएगी, यस अपने पास हो जाएगा एफ बराबर क्यू वी बी। यहाँ तक आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गई, ठीक है जी, एफ बराबर क्यू वी बी। अब वापस देखिए आगे क्या हो जाएगा, बस ऐसे कैसे आपको एग्जाम में लिखना ध्यान रखिएगा, जो थ्योरी एंड वर्किंग में करा रहा हूँ आपको पूरा का पूरा ऐसे कैसे एग्जाम में करवाना, ठीक है। और यहाँ वी, यहाँ वी क्या होगा, लंबवत होगा बी के, वी इज परपेंडिकुलर होगा किसके, बी के। तो इस कारण डी के अंदर आयन का पथ, इस कारण डी के अंदर, इस कारण डी के अंदर आयन का पथ लगातार है ना, एक अभिकेंद्रीय बल हो गया इसलिए कंटिन्यूसली उसको ऐसे घुमा रहा है, तो डी के कारण आयन का पथ वृत्ताकार होता है, आयन का पथ वृत्ताकार होगा, सर्कुलेशन मोशन में होगा, कंटिन्यूअस है, है ना। आयन का पथ वृत्ताकार होता है। वृत्ताकार पथ के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल, इस वृत्ताकार पथ के लिए, इस वृत्ताकार पथ के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, इस वृत्ताकार पथ के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल सेंट्रीफ्यूगल जो फोर्स होगा, इस वृत्ताकार पथ के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल, यही चुंबकीय बल क्यूबी भी प्रदान करेगा, यही चुंबकीय बल, यही चुंबकीय बल क्यूवीबी प्रदान करेगा, क्यूवीबी प्रदान करेगा। ओके, ये हो गया आपके पास। अर्थात क्या इक्वेशन बन जाएगी आपके पास कि जो M V square upon R है वो आपके पास किसके बराबर हो जाएगा, M V square upon R बराबर क्यू वी बी। ठीक है, तो अतः वृत्ताकार पथ की त्रिज्या कितनी हो जाएगी, वृत्ताकार पथ की त्रिज्या यहाँ से अपन निकाल सकते हैं ना, वृत्ताकार पथ की त्रिज्या इसी फॉर्मूले से आप निकालोगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, आर बराबर M V square upon Q V B. ठीक है, तो एक वी से आपका एक we cut गया, तो आपके पास फाइनली क्या हो जाएगा, आर बराबर M V upon Q B. एक फॉर्मूला आपके पास ये आ गया, दो तीन फॉर्मूला निकालेंगे अपन अलग अलग, है ना, और वही फॉर्मूले से अपन क्या करेंगे, न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। इसी हमेशा ध्यान रखिएगा। ये बन गया आपकी इक्वेशन नंबर सेकंड। तो इसका मतलब जब भी कोई आयंस एक सर्कुलेशन मोशन के रूप में गति करेगा CYCLOTRON के अंदर, तो उस सर्कुलेशन जो आपका पथ है उसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, उसकी रेडियस हो जाएगी आर बराबर M V upon Q B, where M is a mass of ion, V is a mass is a is a velocity of ions, Q is the charge of ion and B उस इलेक्ट्रिक फील्ड, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड, उस एरिया का क्या है, मैग्नेटिक फील्ड, आपको ध्यान रखना। एम उस आयन का द्रव्यमान है, वी उसकी वेलोसिटी है, क्यू उसके ऊपर जो चार्ज लग रहा है और बी उसका मैग्नेटिक फील्ड है। तो एक पोर्शन आपका एक कंप्लीट हो गया। ठीक है, न्यूमेरिकल में काम आएगा, ध्यान रखना, न्यूमेरिकल पूछ सकते हैं आपको। मैं ये फॉर्मूला है ना, मैं तीन चार फॉर्मूला इसमें मैं आपको उसको अंडरलाइन करूंगा, उसमें से आपको न्यूमेरिकल, जैसे एक आपको न्यूमेरिकल पूछ लिया कि आपको दे रखी किसी CYCLOTRON के अंदर वृत्ताकार पथ की त्रिज्या इतनी है, ठीक है, वो उस वेग से गति कर रहा, उसका मास, मास इतना है, तो उसका आवेश भी दे रखा, तो उसका चुंबकीय क्षेत्र निकाले, तो इस यहाँ से सीधा निकाल सकते हैं, बी को इधर भेजकर अपन ऐसे कर सकते हैं। तो एक पोर्शन आपके पास ये हो गया। फिर उसके बाद वापस देखिए आप आगे क्या चेंज होगा कि एक डी के भीतर आयन का वेग भी नियत रहता है, जो आपका डी है, एक डी के भीतर आयन का वेग v नियत रहता है, आयन का वेग v नियत रहता है, एक डी के भीतर आयन का वेग v नियत रहता है, लेकिन आधा चक्कर पूरा करने के पश्चात, लेकिन आधा चक्कर पूरा करने के पश्चात जब भी आपका आयन आधा चक्कर पूरा करेगा और जो आपका गैप है ना बीच वाला, दोनों डीज बने हुए, उन दोनों डीज के गैप के अंदर आएगा। आधा चक्कर पूरा करने के बाद जब आयन, जब आयन दोनों डी के मध्य के पश्चात जब आयन दोनों डी के मध्य गैप में, मध्य वाला गैप है ना, जब आयन दोनों डी के मध्य गैप में पहुंचता है, पहुंचता है तब आयन पर विद्युत क्षेत्र के कारण एक बल, आयन पर विद्युत क्षेत्र के कारण पहुंचता है, तब आयन पर विद्युत क्षेत्र के कारण, तब आयन पर विद्युत क्षेत्र के कारण एक बल लगता है, त्वरित होता है, एक बल लगता है, एक बल लगता है जिसके कारण आयन त्वरित होता है, एक बल लगता है जिसके कारण आयन त्वरित होता है। ओके, बल लगेगा और बल लगने से आयन क्या होगा, अपना त्वरित होगा, त्वरित होता है, ठीक है ना। ये चीज हो गई यहां तक, ठीक है। अब वापस बोर्ड मिटाना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा, मैंने आपको पहले ही कहा है, बार बार कहूँगा, एक बार आप कंप्लीटेड नोट्स बनाइए इन चीज़ों के, फिर आप इनको दो या तीन बार जब देखोगे ना तब आपको सारी चीज़ें अच्छे से कंप्लीट समझ में आ जाएगी, ठीक है ना। इस चीज़ का आप अच्छे से ध्यान रखिएगा, इनको आप दो या तीन बार देखोगे तब आपके दिमाग में सारी चीज़ें बैठेगी, क्योंकि मेरे पास तो क्या स्पेस कम होने की वजह से बार बार इसको मिटाना पड़ता है। तो अभी अपने पास एक फॉर्मूला आ गया, आर बराबर ही है, न्यूमेरिकल में काम आएगा। तो अपन ने क्या किया, एक समीकरण ये बन गया आपकी लोरेंज बल। अब आपको पता है कि वी और B, V velocity of the ions और बी है मैग्नेटिक फील्ड, दोनों एक दूसरे के लंबवत लग रहे हैं, तभी जाकर आपका कंटिन्यू आयन एक वृत्ताकार पथ में गतिशील है। वृत्ताकार पथ में गतिशील बनाने के लिए जो बल लगता है वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, अभिकेंद्रीय बल होता है, ये भी आपने पढ़ रखा है अच्छे से इलेवंथ क्लास में। तो अपन यहाँ पर अपन यही चीज़ देखेंगे कि यहाँ वी लंबवत बी क्या, तो इस कारण डी के अंदर आयन का पथ वृत्ताकार होता है और इस वृत्ताकार पथ के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल, यही मैग्नेटिक फील्ड कौन सा, जो चुंबकीय बल है क्यू वी बी प्रदान करेगा। तो इसका मतलब ये भी एफ है और ये भी एफ होता है M V square upon R बराबर क्यू वी बी। तो अतः उस सर्कुलेशन मोड की रेडियस क्या हो जाएगी जो अपने को निकालनी है, तो आर बराबर यहाँ से अपन ने निकाल लिया, आर बराबर M V square upon Q V B, V से we cut गया तो आर बराबर क्या हो गया M V upon Q V. यहाँ तक ठीक है। अब अपन ने क्या कि एक डी के भीतर आयन का वेग वी नियत रहता है, लेकिन आधा चक्कर पूरा करने के पश्चात जब आयन दोनों डी के मध्य गैप में आता है तब आयन पर विद्युत क्षेत्र लगेगा, उसके कारण एक बल लगेगा जिसके कारण आयन क्या होता है आपका त्वरित होता है। यहाँ तक ठीक। अब अपन देखेंगे कि उसको एक डी पार करने में कितना समय लगता है, वहां से भी आपका क्वेश्चन बनेगा। ये हो गया, ये हो गया। अब इधर से मैं मिटा रहा हूँ एक बार। अब अपने पास क्या हो जाएगा, न्यूमेरिकल कराऊंगा मैं आपको, जब भी टॉपिक पूरा कंप्लीट होगा ना, तीन चार अलग अलग तरीके न्यूमेरिकल करूंगा तो आपको सारा आइडिया लग जाएगा कि कहाँ पर कैसे क्या इनका रोल रहेगा। तो अब आप देखिए आगे कि यदि आयन को डी का अर्धचक्र पूरा करना, यदि आयन को डी का अर्धचक्र, यदि आयन को डी का अर्धचक्र यानी सिर्फ डी वन एक को पार करेगा, अर्धचक्र पूरा करने में, अर्धचक्र पूरा करने में लगा समय टी हो, यदि आयन को डी का अर्धचक्र पूरा करने में लगा समय टी हो, तब अपने पास क्या हो जाएगा, तब टी बराबर टी बाई टू, एक आधा आवर्तकाल पूरा करेगा। और ये आपका मान देखो, आपको पता है टी बराबर क्या होता है, टू पाई अपॉन ओमेगा। ये चीज़ यहाँ पर देखिएगा आप ध्यान से, इसका यहाँ पर रोल है। टी बराबर क्या होता है, टू पाई अपॉन ओमेगा, ठीक है। आप अगर इस टी को इधर ले तो टी बाई टू किसके बराबर हो जाएगा, पाई अपॉन ओमेगा। ओमेगा उसकी कोणीय आवृत्ति, समझ में आ गया ना। टी अपॉन टू बराबर क्या हो जाएगा, पाई अपॉन ओमेगा। तो इसका मतलब आपको पता है कि मैंने पहले ही बताया कि अर्ध आवर्तकाल में एक आधा चक्कर पूरा करेगा, तो स्मॉल टी बराबर टी बाई टू, और यही मान किसके बराबर हो जाएगा, यही मान हो जाएगा पाई अपॉन ओमेगा। ओके, फिर आप वापस देखिए, यहाँ टी विद्युत क्षेत्र का आवर्तकाल हो गया, जहाँ टी क्या हो गया, जहाँ टी विद्युत क्षेत्र का आवर्तकाल, विद्युत क्षेत्र का क्या हो गया आवर्तकाल, एंड ओमेगा क्या हो गई, कोणीय आवृत्ति, विद्युत क्षेत्र की कोणीय आवृत्ति। ओमेगा क्या हो गई आपकी विद्युत क्षेत्र की कोणीय आवृत्ति। ओके, ओमेगा क्या होगी आपकी विद्युत क्षेत्र की कोणीय आवृत्ति। और अब अपन इसको वापस चेंज करेंगे, कैसे कि Pi R upon V, R का मान लिख देंगे टू पाई अपॉन टी से Q B upon M, pi M upon Q B. तो अब अपने को पता है, यहाँ पर देखिएगा आप ध्यान से, एक थोड़ा सा मैं यहाँ आपको बताता हूँ कि यहाँ पर उसका यहाँ रोल रहेगा, है ना, कि टाइम इक्वल टू क्या होता है, समय बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे इधर से मिटा रहा हूँ, एक फॉर्मूला ये हो गया, यहाँ पर टाइम निकालेंगे, एक आधा चक्कर पूरा करने में उसको कितना समय लग रहा है, यहाँ से भी न्यूमेरिकल पूछेंगे आपको, इसलिए अपन कर रहे हैं। तो आप देखिएगा कि समय बराबर दूरी अपॉन चाल, ठीक है, यस, एक आपका ये लिगेंड्स, एक ही डी वन, ये इसका व्यास हो गया यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। उसको एक चक्कर पूरा करने में लगा समय उसकी परिधि, उसकी परिधि के बराबर होता है, तो परिधि क्या होती है, टू पाई आर, लेकिन आधा ही है तो two pi R upon two, इसका मतलब पाई आर. वो सर्कुलेशन मोड में एक चक्कर पूरा करने में लगा, एक चक्री उसकी दूरी के बराबर होगा, पाई आर हो गया आधे के लिए, अपॉन वेग वी हो गया। तो आप यहाँ से लिख सकते हो कि समय जो है ना आपका टी बराबर डिस्टेंस तो कितनी हो गई, पाई आर अपॉन वेग क्या हो गया, वी. समझ में आ गया ना कैसा है ये, पाई आर अपॉन वी, मतलब एक सर्कुलेशन मोड में उसकी डिस्टेंस एक पूरा चक्कर उसकी परिधि के बराबर होता है, वो इसकी दूरी होती है टू पाई आर, लेकिन ये आधा ही है तो two pi R upon two, तो कितना हो जाएगा पाई आर, तो पाई आर अपॉन वी. तो अब मैं इस फॉर्मूले को चेंज करूंगा, वो कैसे करूंगा आप देखिएगा कि आपको पता है यहाँ से टी बाई टू ये टी के बराबर हो गया और ये कितना हो गया आपको पता है pi R upon V. T by two बराबर स्मॉल टी और ये कितना हो गया पाई आर अपॉन वी. अब आपको पता है आर का मान कितना है, आर का मान अभी अपने पास आया था वो अपन यहाँ लिखेंगे तो अपने पास हो जाएगा पाई आर का मान एम वी अपॉन वी ऐसा कैसे ही क्यू बी, ये आया था पाई आर अपॉन, तो आपके पास हो जाएगा यहाँ से स्मॉल टी जो है ना वो स्मॉल टी हो जाएगा आपके पास, आ, वी से we cut गया तो pi M upon Q B. एक फॉर्मूला आपको ये ध्यान रखना है टाइम का, ये भी पूछेंगे आपको न्यूमेरिकल में काम आएगा कि यानी उसको आयंस को एक अर्ध चक्र पूरा करने में जो लगा समय वो कितना हो जाएगा, स्मॉल टी बराबर pi M upon Q B. पता चल गया, दो फॉर्मूला आ गए। अब वापस आगे चलते हैं, चेंज करते हैं इसको कि यही मान किसके बराबर है, टी बाई टू के, यही मान किसके बराबर है, टी बाई टू के। तो अपन इसको और चेंज कर सकते हैं, कैसे, ओमेगा के रूप में ले सकते हैं अपन, कोणीय आवृत्ति जो होगी ना इसे कि है ना, ये चीजें ध्यान से देखिएगा। आर निकाल दिया, आर के बाद कैसे सेटअप पूरा है अपने पास टी आ गया। अब अपने को पता है, वापस थोड़ा सा साइड में देखिएगा आप कि ये टी बाई टू के बराबर है, ये किसके बराबर है टी बाई टू, और ये कितना है आपके पास pi M upon Q B, pi M upon Q B, ठीक है। तो अगर यहाँ से आप हाँ, ये निकालोगे टू पाई अपॉन टी, यहाँ से आप अगर क्या निकालो टू पाई अपॉन टी, तो टू पाई अपॉन टी कितना हो जाएगा टू पाई Q B upon M. Two pi upon T आपके पास कितना हो जाएगा, क्यू बी अपॉन एम, ये होगा। तो यहाँ से अब आपको पता है कि चूंकि टू पाई अपॉन टी किसके बराबर होता है, कोणीय आवृत्ति ओमेगा के बराबर, तो यहाँ से ओमेगा बराबर क्या हो जाएगा, ओमेगा बराबर हो जाएगा क्यू बी अपॉन एम। देखिए छोटे छोटे फॉर्मूला आ रही है, ओमेगा बराबर क्या हो गया, Q B upon M. Is it clear? अब अपन थोड़ा सा इस पर चेंज करते हैं, यदि यदि डी पर आरोपित यदि डी पर आरोपित प्रत्यावर्ती वोल्टता यदि डी पर आरोपित प्रत्यावर्ती वोल्टता की आवृत्ति प्रत्यावर्ती वोल्टता की आवृत्ति एफ हो, यदि डी पर आरोपित प्रत्यावर्ती वोल्टता की आवृत्ति कितनी हो, एफ हो, तो आपको पता अपन क्या लिख सकते हैं कि टी बराबर वन अपॉन एफ। ठीक है, आपको पता है कि आवर्तकाल और आवृत्ति में क्या डिफरेंस, दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। टी बराबर क्या होता है, वन अपॉन एफ। तो यहाँ से देखिएगा आप, यहाँ से अगर आप निकालना चाहो या आप यहाँ से निकालना चाहो तो W बराबर क्या हो जाएगा, two pi upon T. W बराबर क्या आएगा आपके पास, टू पाई अपॉन टी। ठीक है, और इसका मान ही किसके बराबर होता है, ये बराबर हो जाएगा आपका क्यू बी अपॉन एम। ठीक है ना, तो अगर आप वन अपॉन टी करते हो, वन अपॉन टी हो जाएगा आपका एफ के बराबर, तो एफ बराबर कितना हो जाएगा आपके पास, Q B upon two pi M. यहाँ से है ना वन अपॉन टी, तो आप निकाल सकते हो कि वन अपॉन टी बराबर Q B upon two pi M. अब ये वन अपॉन टी किसके बराबर है, एफ के बराबर है, तो आपके पास CYCLOTRON आवृत्ति हो जाएगी एफ बराबर Q B upon two pi M. बहुत ही काम का सूत्र, is very very important. Cyclotron आवृत्ति, ये क्या होगी आपकी CYCLOTRON आवृत्ति, बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये भी आपके काम आएगा। समीकरण नंबर तीन, देखो कितने अलग अलग फॉर्मूला निकल गए सारा इसका आपको क्या करना है, सिद्धांत और कार्यप्रणाली में सारा लिखना आपको, जो जो चीज़ें आ रही है वो आपको सारी इसके अंदर करनी है, नहीं करेंगे तो मतलब ये चीज़ें तभी जाकर आपको कंप्लीटेड नंबर मिलेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले अपने रेडियस निकाल ली कि CYCLOTRON की रेडियस क्या हो जाएगी ये, फिर उसके बाद अपने क्या कि यदि आयन को डी का अर्ध चक्र, जो आधा चक्र है उसको पूरा करने में लगा समय क्या हो, स्मॉल टी हो, तो आपको पता स्मॉल टी किसके बराबर होगा, टी बाई टू, और इसी टी बाई टू को इधर लिखा हुआ है। टी बराबर क्या होता है, टू पाई अपॉन ओमेगा, इसको इधर भेज दो तो टी बाई टू किसके बराबर हो जाएगा, पाई अपॉन ओमेगा। तो इसका मतलब ये हो गया आपके पास पाई अपॉन ओमेगा, जहां T time period of electric field और ये कोणीय आवृत्ति होगी विद्युत क्षेत्र की ओमेगा। तो अब वापस चेंज किया, देखो कैसे कि आपको पता है समय बराबर क्या होता है, दूरी अपॉन चाल, तो दूरी कितनी होगी वृत्ताकार पथ की, pi r upon V T. तो अब मैंने इसको ऐसे लिखा टी बाई टू यही स्मॉल टी के बराबर है, बराबर पाई आर अपॉन वी हो गया, ओके। और अब मैंने इसको चेंज कर दिया, आर का मान रख दिया, आर का मान कितना था, पाई अपॉन वी, तो ऐसे कैसे आर का मान है M V upon Q B. ये मान पुट गया तो वी से we cut गया, तो स्मॉल टी किसके बराबर हो गया, pi M upon Q B. ये भी आपका न्यूमेरिकल सोल्व करने में काम आएगा फॉर्मूला। ये सारे फॉर्मूले न्यूमेरिकल सोल्व करने, यानी उस आयन को आधा जो डी है ना उसको पार करने में जो टाइम लगेगा वो कितना लगेगा, स्मॉल टी बराबर pi M upon Q B. वहाँ जहाँ एम उस आयन का मास है, क्यू उसका चार्ज है और बी क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि क्वेश्चन जब भी करोगे ना, मैं, मैं आपको कराऊंगा क्वेश्चन, क्या क्या चीज़ गिवन है और क्या निकालनी, उसके अनुसार फॉर्मूला लगेगा। यहाँ तक रोका, फिर अपन वापस आगे चले। यहाँ पर क्या चेंज किया कि अपने को पता है कि जो आपका मान आया ना ये कुछ चेंज किया कि स्मॉल टी किसके बराबर है, टी बाई टू, और ये कितना है आपके पास pi M upon Q B. तो यहाँ से मैंने टू पाई अपॉन टी बनाया, यहाँ से आप टू पाई अपॉन टी बनाओगे तो क्या हो जाएगा, Q B upon M. Two pi upon T किसके बराबर हो गया, क्यू बी अपॉन एम। तो अब अपने को पता है कि टू पाई अपॉन टी क्या होता है, ओमेगा, जहां ओमेगा उस विद्युत क्षेत्र की कोणीय आवृत्ति, तो ओमेगा बराबर क्या लिख सकते हैं अपन, क्यू बी अपॉन एम। यहाँ तक ठीक है। फिर अपन ने देखा कि यदि डी पर आरोपित प्रत्यावर्ती वोल्टता की आवृत्ति फ्रीक्वेंसी क्या हो, एफ हो, तो टी और एफ में क्या रिलेशन होता है, आवृत्ति और आवर्तकाल एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, तो टी बराबर वन अपॉन एफ। ठीक है, वापस आइए यहाँ अपने पास आया ओमेगा बराबर टू पाई अपॉन टी, और ये किसके बराबर आया, क्यू बी अपॉन एम। तो यहाँ से मैंने वन अपॉन टी, इस जगह से वन अपॉन टी बाहर निकाल दिया, तो Q B upon two pi M बन गया। तो वन अपॉन टी को मैं क्या लिख सकता हूँ, एफ बराबर Q B upon two pi M. ये होता है CYCLOTRON आवृत्ति। आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि CYCLOTRON आवृत्ति का मान निकालिए, तो ये होता है CYCLOTRON आवृत्ति एफ बराबर Q B upon two pi M. एक ये फॉर्मूला हो गया। ओके, आइए वापस, है ना, ये दो तीन फॉर्मूला आपको बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, ये अपने को कंप्लीटेड ध्यान आपको अच्छे से देखना है इनको। ठीक, ओमेगा निकाल लिया, आवृत्ति निकाल दी, और अपने पास फॉर्मूला आ गया ऐसे Q B upon two P M. Formula क्या आ गया अपने पास, वो आ गया कि एफ बराबर क्यू बी, एफ बराबर Q B upon two pi M. ठीक है, ये CYCLOTRON आवृत्ति, इक्वेशन नंबर थर्ड। तो यहाँ लिखेंगे अपन, ये CYCLOTRON आवृत्ति कहलाती हैं, ये है, ये क्या कहलाती हैं, ये है CYCLOTRON आवृत्ति कहलाती हैं। ठीक है ना, ये है CYCLOTRON आवृत्ति कहलाती हैं। और आप चाहो तो इसको CYCLOTRON की आवश्यक शर्त भी बता सकते हो। ये आपकी क्या हो जाएगी, CYCLOTRON की आवश्यक शर्त, ये CYCLOTRON की आवश्यक शर्त भी कहलाती है। ये है CYCLOTRON की आवश्यक शर्त भी कहलाती है। अगर आपको शर्त के लिए पूछ ले तो भी ये क्या यही ये CYCLOTRON की आवश्यक शर्त भी कहलाती है, ठीक है ना। इसी को अपन बोलते हैं CYCLOTRON की आवश्यक शर्त। ओके, यही CYCLOTRON की क्या कहलाती है, आवश्यक शर्त भी कहलाती है। अब वापस चेंज होगा और अपन इस फॉर्मूले को कुछ अलग रूप देंगे कि डी वन डी टू के बीच अंतराल को वापस देखिएगा कि डी वन व डी टू के बीच प्रत्येक अंतराल को, डी वन व डी टू के बीच प्रत्येक अंतराल को जब आयन पार करेगा, प्रत्येक अंतराल को जब आयन पार करेगा, है ना, डी वन और डी टू के बीच प्रत्येक अंतराल को, डी वन और डी टू के बीच अंतराल को प्रत्येक बार, अंतराल को प्रत्येक बार यानी एवरी टाइम्स, है ना, प्रत्येक बार जब आयन पार करता है उसका वेग बढ़ता है। जब आयन पार करता है, जब आयन पार करता है उसका वेग बढ़ता है, उसका वेग क्या होता है, बढ़ता है। प्रत्येक अंतराल को जब आयन पार करता है तो उसका वेग क्या होता है, बढ़ता है। अतः उसकी त्रिज्या आर भी बढ़ती जाती है, बढ़ेगी, उसकी त्रिज्या आर भी बढ़ती जाती है, है ना। देखो ये डी का अंदर है ना ऐसे, ये फिर वापस से कंटिन्यू देखिए आप, इसकी त्रिज्या भी बढ़ती जा रही, उसकी त्रिज्या आर भी बढ़ती जाती है। और फिर आगे क्या हो जाएगा अपने पास, यदि CYCLOTRON से निर्गत होने से पूर्व, यदि CYCLOTRON से निर्गत होने से पूर्व, यदि पूरा CYCLOTRON से बाहर निकले ना, यदि CYCLOTRON से निर्गत होने से पूर्व आयन के पथ की अधिकतम त्रिज्या, पूर्व आयन के पथ की अधिकतम त्रिज्या कैपिटल आर हो, यदि CYCLOTRON से निर्गत होने से पूर्व आयन के पथ की अधिकतम त्रिज्या कितनी हो, भाई अधिकतम त्रिज्या कैपिटल आर तथा अधिकतम वेग वी मैक्सिमम हो, अधिकतम त्रिज्या कैपिटल आर तथा अधिकतम वेग अधिकतम वेग वी मैक्सिमम हो, तब समीकरण दो से, जो आपके पास समीकरण दो मिली ना, वहां से अपन क्या लिख सकते हैं, तब समीकरण दो से, समीकरण दो क्या आई थी आपके पास, वो आई थी आपको पता है आर बराबर M V upon Q B, यही थी। तो आप इसको जब वी मैक्सिमम बनाओगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, वी मैक्सिमम बराबर M upon Q B R, V maximum बराबर Q B R upon M, Q B R upon M. अब ध्यान रखिएगा हमेशा अपन इसको ऐसे ही लिखेंगे कैपिटल आर, रेडियस को एक फॉर्मूला और आ गया आपके पास, इसको हमेशा अपन कैपिटल आर से ही लिखेंगे। CYCLOTRON की रेडियस होगी ना हमेशा कैपिटल आर से, क्योंकि कंटिन्यूसली बढ़ती जाएगी और बढ़ती बढ़ती जाएगी तो लास्ट में ये चीज़ हो जाएगी। बस एक दो फॉर्मूला और निकालने कि वो कौन सी एनर्जी लेकर त्वरित होगा, तब जाकर अपना टॉपिक पूरा कंप्लीट हो जाएगा। भाई जो उसको एनर्जी मिल रही है ना वो एनर्जी कौन सी हो जाएगी। यहाँ तक ठीक है। CYCLOTRON आवृत्ति आ गई। फिर उसके बाद अपन ये देखा कि डी वन डी टू के बीच प्रत्येक अंतराल को प्रत्येक बार जब आयन पार करता है तो उसका वेग भी बढ़ता जाएगा, कंटिन्यू उसका वेग बढ़ रहा है और उसकी त्रिज्या भी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो अपन ने मान लिया कि यदि CYCLOTRON से निर्गत पूरा CYCLOTRON से बाहर हो निकले आयन तो उसके पथ की अधिकतम त्रिज्या क्या हो, कैपिटल आर, तथा अधिकतम वेग क्या हो जाए, वी मैक्सिमम। तो समीकरण दो से जो आर का मान आया हो आर बराबर M V upon Q B, इसी को अपन ऐसे लिख सकते हैं वी मैक्सिमम बराबर Q B R upon M. ठीक, ये हो गया। अब इधर से थोड़ा मिटा रहा हूं। अब अपने पास क्या हो जाएगा, तो अब हो जाएगा अपने पास यहां से कि अतः CYCLOTRON से निर्गत कण की काइनेटिक एनर्जी, अतः CYCLOTRON से निर्गत जो कण बाहर निकलेगा ना, CYCLOTRON से निर्गत कण की काइनेटिक एनर्जी है ना, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला आपको पता हाफ एम वी स्क्वायर होता है, वही चीज़। तो half M V square maximum बराबर ई बराबर one upon two M V square maximum. ठीक है, तो वी का मान लीजिए आप, तो ई बराबर क्या हो जाएगा वन अपॉन टू, ये तो आपका एम ऐसा कैसे ही इस वी स्क्वायर की जगह हो जाएगा Q square B square R square upon M square. ये वी का मान रख दिया अपन ने। ठीक है, अब आपने जैसे ही वी का मान रखा तो एक चीज़ आप देखिएगा, यहाँ से आपका एक एम से एक एम कट गया, एक एम से आपका एम कट गया, तो CYCLOTRON से निर्गत एनर्जी एक फॉर्मूला ये भी हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास one upon two Q square B square R square upon M. ये भी आपका न्यूमेरिकल सॉल्व करने में काम आएगा, ध्यान रखिएगा। ये फॉर्मूला भी आपका किस में काम आएगा, ये भी फॉर्मूला आपका न्यूमेरिकल सॉल्व करने में काम आएगा। ठीक है, फिर वापस आगे चलिए, इधर से मिटा रहा हूँ ना, एक फॉर्मूला और होता है आपको पता है, समीकरण तीन से, यहाँ पर समीकरण तीन से एफ बराबर आया था आपके पास, है ना, एफ बराबर जो CYCLOTRON आवृत्ति थी ना वो कितनी, एफ बराबर Q B upon two pi M, ये आई हुई है एफ बराबर Q B upon two pi M. तो अगर आप यहाँ से क्यू बी निकालो तो क्यू बी किसके बराबर हो जाएगी, वो हो जाएगी two pi F M. Q B किसके बराबर हो जाएगी, टू पाई एफ एम। तो इसके अंदर आप मान लिख दीजिएगा। जब आप ये मान क्यू बी का मान इसके अंदर पुट करोगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, इधर से वापस मिटा रहा हूँ, बस होने वाला है। ये न्यूमेरिकल सोल्व करना है इसलिए मैं फॉर्मूला अलग अलग बता रहा हूँ। ये फॉर्मूला ये आ गया one upon two Q square B square R square upon M, या इसी को अपन ऐसे लिख सकते हैं, चेंज कर कर क्यू बी की जगह मान पुट करेंगे तो आपके पास ई बराबर कितना हो जाएगा, यस ई बराबर हो जाएगा आपके पास वन अपॉन टू, ये तो ऐसा कैसे ही इसकी जगह हो जाएगा आपके पास four pi square, one upon two तो है ये, और इसीलिए मैं लिखूंगा four pi square F square M square, ठीक है, into R square upon M, ये हो गया। तो आप जब इसको सोल्व करोगे तो आपके पास कितना हो जाएगा, तो आपके पास हो जाएगा ई बराबर, ये भी कट गया, two pi square F square, एक एम से एक एम कट गया, आर स्क्वायर एम। ये आपके पास एनर्जी का एक फॉर्मूला ये भी हो गया। दो होंगे, जब भी आपका आयन उस CYCLOTRON से घूमता हुआ बाहर निकलेगा तब त्वरित होने के बाद एक बार तो इसकी एनर्जी ये हो सकती है, न्यूमेरिकल करेंगे इससे, या अपने समीकरण तीन से चेंज किया तो एक बार इसकी एनर्जी ये हो सकती है। यहाँ तक ठीक है। अब अपन जो जनरली जो बताते हैं ना उसके बारे में अपन देख लेते हैं कि अपन जनरल क्या कहते हैं कि समीकरण पाँच से, ये समीकरण पाँच से ये आपकी समीकरण नंबर पाँच बन गई है ना, कि ये इक्वेशन फाइव बनी आपकी कि समीकरण पाँच से आयन की अंतिम ऊर्जा, समीकरण पाँच से आयन की अंतिम ऊर्जा, समीकरण पाँच से आयन की अंतिम ऊर्जा वोल्टता के शिखर मान, समीकरण पाँच से आयन की अंतिम ऊर्जा वोल्टता के शिखर मान पर निर्भर नहीं करती हैं, वोल्टता के शिखर मान पर निर्भर नहीं करती हैं, इसलिए वोल्टता के शिखर मान पर निर्भर नहीं करती हैं, इसलिए डी के मध्य अंतराल में कम वोल्टता लगाकर भी, इसलिए डी के मध्य अंतराल में, डी के मध्य अंतराल में कम वोल्टता लगाकर भी, डी के मध्य अंतराल में कम वोल्टता लगाकर भी, इसलिए डी के मध्य अंतराल में कम वोल्टता लगाकर भी।
काइनेटिक ऊर्जा के कण प्राप्त किए जा सकते हैं। अपेक्षाकृत अपेक्षाकृत अधिक काइनेटिक ऊर्जा के अधिक काइनेटिक ऊर्जा के कण प्राप्त किए जा सकते हैं, प्राप्त किए जा सकते हैं। ठीक है, ये हो गई आपकी पूरी कंप्लीट, है ना। ये ध्यान रखिएगा, ये आपका पूरा जो है ना वो आपका पोर्शन कंप्लीट है। अपेक्षाकृत इसके ऊपर अपन कम वोल्टता लगाकर भी अधिक आवृत्ति प्राप्त कर सकते हैं। तो ये आपका CYCLOTRON की थ्योरी एंड उसका वर्किंग पोर्शन पूरा कंप्लीट है ना। ध्यान से देखिएगा आप कि CYCLOTRON से निर्गत कण की काइनेटिक एनर्जी ये हो गई, फिर ई बराबर ये formula one upon two M V square का मान रख दिया, Q square B square R square upon M square. तो एक फॉर्मूला तो ये हो गया कि जो भी कण आपका बाहर निकल रहा है उसका फॉर्मूला कितना हो गया, ई बराबर one upon two Q square B square upon R square upon M. ठीक है, यह इसको अपन ऐसे वापस चेंज कर सकते हैं समीकरण तीन से, जो CYCLOTRON आवृत्ति आई थी एफ बराबर क्या होता है Q B upon two pi M. Okay, तो क्यू बी इधर क्यू बी आ गया तो बराबर टू पाई एफ एम। तो ये मान जब अपन इस क्यू बी की जगह लिख दिया, जब आप ये मान यहाँ पुट करोगे तो ई बराबर one upon two four pi square F square M square R square upon M, एक एम से एक एम कट गया, तो जो CYCLOTRON से निर्गत कण है उसकी एनर्जी क्या हो जाएगी फाइनली, उस कण की एनर्जी हो जाएगी ई बराबर two pi square F square R square M. ये हो गया कंप्लीट। अब आप दोनों फॉर्मूला देखिए, एक तो ये देखिए, एक ये देखिए, दोनों में वोल्टेज ही नहीं, दोनों में वोल्टेज का रोल नहीं। तो यही मैंने लिखा कि समीकरण पांच से आयन की अंतिम ऊर्जा वोल्टता, आयन की अंतिम ऊर्जा वोल्टता के शिखर मान पर निर्भर नहीं करती, इसलिए डी के मध्य अंतराल में कम वोल्टेज, अपन कम वोल्टेज लगाकर भी अपेक्षाकृत अधिक काइनेटिक ऊर्जा, के ई का मतलब काइनेटिक एनर्जी के कण प्राप्त किए जा सकते हैं। ठीक है ना, ये चीज ध्यान रखना जो मैंने आपको यहाँ लिखी कि कम वोल्टेज लगाकर भी अपन अधिक काइनेटिक एनर्जी के कण प्राप्त कर सकते हैं। ठीक, ये सारी आपका पूरा सिद्धांत और कार्यप्रणाली कंप्लीट है, शुरू से स्टार्ट किया अभी तक पूरा कंप्लीट हुआ। क्या क्या फॉर्मूले ये आपको ध्यान रखना है, जो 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 अपन इसमें फॉर्मूला निकाले वो क्या क्या फॉर्मूला था। एक तो था आपका, इन फॉर्मूले को आप ध्यान से देखिएगा, एक तो आपका फॉर्मूला था वो था सबसे पहला है रेडियस ऑफ CYCLOTRON, आर बराबर M V upon Q B. ठीक है, एक फॉर्मूला ये आया। फिर आया कि उसको अर्ध चक्कर को पार करने में लगा इसमें स्मॉल टी, जो किसके बराबर होता है टी बाई टू, और ये आया था आपके पास, ये आया था अपने पास लगभग pi M upon Q B, pi M upon Q B. ठीक है, दो। फिर आई आपके पास CYCLOTRON आवृत्ति, वो आई थी आपके पास एफ बराबर Q B upon two pi M, ठीक है। फिर आया कि आयन जब बाहर निकलेगा तब उसका वेग वी मैक्सिमम, वी मैक्सिमम कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा अपने पास Q B R upon M. ये सारे न्यूमेरिकल काम करना है ना, पॉइंट टू पॉइंट अपन चले सिस्टमेटिक तरीके से सारे प्राप्त हुए। वी, फिर आई आपको एनर्जी ई बराबर वन अपॉन टू, जो एनर्जी मिलेगी उसको वो कितनी हो जाएगी, Q square B square R square upon M. और यही फॉर्मूला आपका चेंज होकर किस प्रकार आ गया, ई बराबर two pi square F square R square M, two pi square F square R square M. ठीक है, ये हो गया आपका। ये आपको सारे फॉर्मूले ध्यान रखने हैं ना, ध्यान रखिएगा, इन्हीं फॉर्मूले से आपका सारा काम होगा, अन्यथा वो नहीं पाएगा। तो इसलिए इन फॉर्मूलों को आप घर पे ध्यान से देखिएगा ना। सबसे पहला है आपके पास R M V upon Q B, फिर आया स्मॉल टी, उसको पार करने में लगा समय pi M upon Q B, फिर frequency I Q B upon two pi M, फिर वी मैक्सिमम कितना वेग हो जाएगा Q B R upon M, okay. फिर अपने पास जो एनर्जी मिलेगी ना, कम वोल्टा लगा पर जो अपन अपेक्षाकृत आयनों की अधिक एनर्जी प्राप्त कर सकते हैं, वो आपके पास कितनी है, ई बराबर one upon two Q square B square R square upon M, या ई बराबर two pi square F square R square M. ये आपके सारे टॉपिक सिद्धांत और कार्यप्रणाली कंप्लीट। अब मैं क्वेश्चन कैसे पूछ सकता हूँ वो मैं आपको लिखा रहा हूँ, आप लिख लीजिए, है ना, कि CYCLOTRON आवृत्ति का सूत्र निकालिए। तो CYCLOTRON आवृत्ति का सूत्र कौन सा था, ये रहा, एफ बराबर Q B upon two pi M. पहला क्वेश्चन आपका ये हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको करना है कि CYCLOTRON द्वारा निर्गत आयनों की अधिकतम ऊर्जा का सूत्र निकालिए। CYCLOTRON द्वारा निर्गत आयनों की, क्वेश्चन कैसे पूछ सकते हैं, बस आपको आंसर देने में ध्यान रखना है कि CYCLOTRON द्वारा निर्गत आयनों की अधिकतम ऊर्जा का सूत्र ये पूरा निकालना है, ठीक है। और एक जो मेन क्वेश्चन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कि CYCLOTRON की बनावट, सिद्धांत तथा कार्यप्रणाली का वर्णन कीजिए। सिद्धांत, बनावट और कार्यप्रणाली तीनों आ गई। और CYCLOTRON के द्वारा त्वरित किए गए तो कणों की अधिकतम गतिज ऊर्जा का व्यंजक प्राप्त करो। CYCLOTRON के द्वारा त्वरित किए गए कणों की अधिकतम गतिज ऊर्जा का व्यंजक प्राप्त करो, जो ये निकालना है। तो आज के लिए बस इतना सही। अपना समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। घर पे आप ध्यान से देखिएगा इन चीज़ों को।